दोस्तों, आज मैं आपको कुछ ऐसे लोगों के बारे में बताऊंगा, जो पूरी तरह से ठीक होने के बावजूद विकलांग बनकर भीक मांगते हुए उनका परदापास हुआ, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में आपको एक सक्स दिख रहा होगा, जिसके गोद में एक बच्चा भी है, बच्चे के हाथ में एक पट्टी बनती हुई है, भिखारी इस चोट को दिखा कर भीक मांग रहा था, तभी कुछ लोगों ने इसके चलांकी को पकड़ लिया, उसके बाद जो हुआ इससे आप खुदी देख सकते हैं। नमबर टू यहाँ चाइना का एक भिखारी है यदि आप इसे देखोगे तो आपको इस पर काफी दया आएगी दूर से ऐसा लगता है कि इसके पास दोनों पैर नहीं है जिसकी वज़ा से इसे लकड़ी से बने गाड़ी से रेंगते जाना पड़ रहा है कोई भी इसे इस हालत में देखकर पैसे दे देगा एक दिन एक वैक्ती को सक हुआ और उसने उसका परदफास करने का सोजा और वावैक्ती उस रोजवाली जगह पर पहले जाकर उसका इंतजार करने लगा और उसका परदफास करने के लिए उसका पैंट खीचने लगा उसके पैंट को खीचने के बाद जो लोगों ने देखा तो देखते ही रह गए तो दोस्तों अगली बार किसी विकलांग को भीग देने से पहले उससे थोड़ा जाच लीजिएगा